नमस्कार, मैं हूं अमित कटोच। स्वागत है आपका आपके अपने channel basic math and GK with Amit में। इस वीडियो में Himachal Pradesh staff selection commission से जो अभी लेटेस्ट एग्जाम हुआ है ट्रैफिक इंस्पेक्टर का, उससे संबंधित जो है हिमाचल जीके और current affairs के क्वेश्चन जो है इस वीडियो में शामिल किए गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, the armed force of which country participated in the Republic Day parade of India in the year 2021? वर्ष 2021 में भारत के गणतंत्र दिवस परेड में किस देश की सशस्त्र सेनाओं ने भाग लिया? ऑप्शन दिए हैं नेपाल, बांग्लादेश, यूनाइटेड किंगडम और भूटान। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी बांग्लादेश। नेक्स्ट है, किस देश ने हाल ही में ट्रांसजेंडर लोगों के सैन्य भूमिका में सेवा करने की अनुमति का आदेश हस्तांतरित किया? Which country recently signed an order to allow transgender persons to serve in military roles? Option दिए हैं सिंगापुर, यूनाइटेड स्टेट, न्यूजीलैंड या फिर भारत। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी, बट जो ऑफिशियल आंसर की है उसमें इसका राइट आंसर जो ऑप्शन बी दिया है यूनाइटेड स्टेट। यूनाइटेड स्टेट ने जो है पहले ही ट्रांसजेंडर को अलाउ कर दिया था, बट अभी रिसेंटली जो है 21 कंट्रीज ने जो है ट्रांसजेंडरों को अलाउ किया है सैन्य सेना में, जिसमें जो है न्यूजीलैंड एक देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा संगठन world economic situation and prospect 2021 से संबंधित है? ऑप्शन दिए हैं विश्व बैंक, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, संयुक्त राष्ट्र, एशियाई विकास बैंक। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी यूनाइटेड नेशन, संयुक्त राष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which Indian state has recently launched a new initiative named jail tourism? Option आपको दिए हैं अंडमान निकोबार, महाराष्ट्र, गुजरात या फिर वेस्ट बंगाल। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी महाराष्ट्र। महाराष्ट्र ने जो है नया जेल टूरिज्म नामक जो है पहल शुरू की है। वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। आपको हमारे चैनल के ऊपर Himachal Pradesh GK की चैप्टर वाइज अच्छी अच्छी वीडियो देखने को मिल जाएंगी। उन सभी का लिंक आज इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संगठन द्वारा हाल ही में यूनियन बजट मोबाइल एप्लीकेशन विकसित की गई है? ऑप्शन दिए हैं राष्ट्रीय सूचना केंद्र, Indian computer emergency response team, दूरसंचार विभाग या फिर इनमें से कोई नहीं।
इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए, राष्ट्रीय सूचना केंद्र, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर। नेक्स्ट है, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने हाल ही में कोवैक्सीन संधि के अधीन कोविड वैक्सीन वितरित करने के लिए किस कंपनी के साथ सहयोग किया? ऑप्शन दी है Pfizer, Roche, Merck, Johnson and Johnson. Most most important question. इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए, फाइजर। फाइजर एक अमेरिकन कंपनी है, उसके साथ जो है ये समझौता हुआ है। नेक्स्ट है, मोहम्मद इस्ताई जो हाल ही में समाचारों में थे, किस देश के प्रधानमंत्री हैं? ऑप्शन दिए हैं पैलेस्टीन, इजराइल, पेरू, अर्जेंटीना। इसका जो राइट आंसर है वो option A, Palestine. Next question है, तोशाली राष्ट्रीय शिल्प मेला हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने आयोजित किया था? ऑप्शन दिए हैं उड़ीसा, बिहार, उत्तराखंड या फिर आंध्र प्रदेश। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए, उड़ीसा। नेक्स्ट है, the making of the Aadhaar world largest identity platform नामक हाल ही में प्रकाशित पुस्तक के लेखक कौन हैं? ऑप्शन दिए हैं नंदन नीलेकनी, ए के सिकरी, क्रिस गोपाल कृष्णन या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। आप जो इसका आंसर चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट है, गोवा में भारत के इक्यानवे फिफ्टी वन अंतर्राष्ट्रीय विश्व फिल्म महोत्सव में कौन सा देश केंद्र में था? फ्रांस, श्रीलंका, रशिया या फिर बांग्लादेश। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी, बांग्लादेश। ये दस क्वेश्चन जो है current affairs के थे और आगे जो है हिमाचल जी के क्वेश्चन हैं। इजी क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में वनांचित कुल भौगोलिक क्षेत्र है, total geographical area under forest in HP. Easy question है। इसका जो राइट आंसर है वो option A, three seven zero double three kilometre square. Next है, कोट और बांदला धार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ये सभी क्वेश्चन आपको हमारी चैप्टर वाइज जो वीडियो हैं उनमें मिल जाएंगे। इसके ऑप्शन दिए हैं बिलासपुर, हमीरपुर, कांगड़ा, मंडी। राइट आंसर है ऑप्शन ए, बिलासपुर। नेक्स्ट है, टुंडा वन्य जीव अभयारण्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है चंबा, ऊना, कुल्लू, शिमला। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए, चंबा। नेक्स्ट है, देहार हिमाचल प्रदेश की किस नदी की सहायक नदी है? ऑप्शन दिए हैं चिनाब, सतलुज, रावी या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। ये आपका होमवर्क है कि आप फाइंड करें कि किस नदी की सहायक नदी है।
नेक्स्ट है, रूपा घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? इजी क्वेश्चन है। इसका जो राइट आंसर है वो option C, Kinnaur district. Next question है, बूंडा उत्सव हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? ऑप्शन दिए हैं लाहौल स्पीति, मंडी, ऊना या फिर नन ऑफ these. इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी। इजी क्वेश्चन है, सभी को पता होगा। नेक्स्ट है, गोची उत्सव हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? ये एक नया क्वेश्चन है। ऑप्शन दिए हैं कांगड़ा, कुल्लू, मंडी या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी। इसका जो राइट आंसर है वह है लाहौल स्पीति। जो चंद्रभागा नदी है उनके किनारे जो बस्तियां होती हैं वो जो है ये उत्सव मनाते हैं। और क्वेश्चन नंबर एटीन का जो राइट आंसर, सेवनटीन का जो राइट आंसर है वो option Kullu, means Kullu district में जो है बूंडा उत्सव मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रानी खैरगढ़ी हिमाचल प्रदेश में किस जिले से संबंधित है? ऑप्शन दिए हैं चंबा, कांगड़ा, सिरमौर या फिर मंडी। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, मंडी। नेक्स्ट है, गढ़कुफर झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए, शिमला। कुफरी, कुफर, ये जहाँ भी वर्ड यूज़ होते हैं ये शिमला में ही यूज़ होते हैं। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिमला की यात्रा करने वाला प्रथम गवर्नर जनरल थे। यही क्वेश्चन जो है बार बार रिपीट होते हैं तो आपको जो है ये आने चाहिए। ऑप्शन दिए हैं Lord Mayo, Lord Dalhousie, Lord Curzon, Lord Amherst. इसका जो राइट आंसर है वो option D, Lord Amherst. Next है, हिमाचल प्रदेश की प्रथम प्राइवेट यूनिवर्सिटी है। बार बार क्वेश्चन आता है ये। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए, जेपी सूचना तकनीकी university. Most most important question. Next है, डलहौजी की स्थापना किस वर्ष में हुई? Dalhousie was founded in which year? इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए, अठारह सौ पचास एडी में। नेक्स्ट है, सिरमौरी ताल किला हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? ऑप्शन दिए हैं राजगढ़, रेणुका, सानगढ़, पोंटा साहिब। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी, पोंटा साहिब। पोंटा साहिब में जो है सिरमौरी ताल किला हिमाचल प्रदेश में स्थित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, कौन सा लोकप्रिय रूप में अंगूरों की भूमि से जाना जाता है? Easy question.
इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी रिब्बा। सिरमौर डिस्ट्रिक्ट का जो रिब्बा है वो अंगूरों की भूमि के नाम से जाना जाता है। अर्धनारीश्वर मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? मनाली, मंडी, नाहन या फिर नालागढ़। मंदिर से जो हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी मंडी। अर्धनारीश्वर का मंदिर जो है ये मंडी डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। नेक्स्ट है, ठियोग राज्य की स्थापना किसने की? जयचंद, दीपचंद, करमचंद या फिर हेमचंद। इसका जो राइट आंसर है वो option Jaichand, option A. Next है, भूमिसी म्यूजियम की स्थापना किस वर्ष हुई? मोस्ट इंपॉर्टेंट और इजी क्वेश्चन। इसका जो राइट आंसर है वो option C one nine zero eight A D में, 1908 में। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश में क्षेत्रीय परिषद किस वर्ष में समाप्त हुई? ये भी इजी क्वेश्चन है। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी 1963 में। आज का लास्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश की उले थ्री जल विद्युत परियोजना की कार्यकारी एजेंसी कौन सी है? इसके ऊपर नई वीडियो आने वाली है, तो जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये सारी बातें जो डिटेल में वहाँ पर बताई जाएगी। इसका जो राइट आंसर है वो है option A H P S E B. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।